A very warm welcome you all. So आज हम देखने वाले हैं modern history के previous year question जो कि DSSSB KVS NVS TGT PGT इन सारे एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है कि टीपू सुल्तान किस वर्ष मैसूर के शासक बने थे? तो ये बने थे 1782 में, after the death of Hyder Ali. ठीक है।
क्वेश्चन में पूछा गया है कि किसे प्रसिद्ध रूप से मैसूर का बाग कहा जाता है, तो प्रसिद्ध रूप से मैसूर का बाग टीपू सुल्तान को कहा जाता है। नेक्स्ट है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1600 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि भारत में अंग्रेज़ों के लिए फ्रांसीसी चुनौती निम्नलिखित में से किस युद्ध के बाद समाप्त हो गई? तो ये है ऑप्शन सी, वाडिवास का युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि वास्को डिगामा भारत किस वर्ष आए थे? तो ये आए थे 1498 में। मैं एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, अगर आपको देखना है तो वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं solution. I just want to show you कि पैटर्न क्या है, किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन क्या है तो इसमें पूछ रहा है कौन से मुग़ल सम्राट के शासनकाल में अंग्रेज़ ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पहली फैक्ट्री स्थापित की? तो ये आपका ऑप्शन बी है, जहांगीर के काल में। तो इसका जो सॉल्यूशन है इसमें क्या है कि इसमें सो, अ, 1600 में तो स्थापना हो गई थी, लेकिन एक्चुअल में फैक्ट्री जो सूरत में स्थापित हुई थी वो 1630 में हुई थी, जब शासन किसका था? जहांगीर का था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि प्लासी के युद्ध में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? तो रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। प्लासी का युद्ध हुआ कब था? तो 23 जून 1757 में हुआ था। बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ था। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि 1757 में प्लासी की लड़ाई ने बंगाल के किस नवाब को ब्रिटिश सेना ने हराया था? तो अभी पता चला आपको कि सिराजुद्दौला, ऑप्शन सी। और उसमें सिराजुद्दौला की पराजय हुई थी, यानी वो परास्त हुए थे। और जो मुख्य कारण था वो कौन था? मीर जाफर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुख्यात विश्वासघाती मीर जाफ़र किस युद्ध से संबंधित था? तो ये प्लासी की युद्ध से संबंधित था। इसने ही विश्वासघात किया था सिराजुद्दौला के साथ, जिसकी वजह से वो प्लासी का युद्ध हार गए थे। तो ये रहा इसका एक्सप्लेनेशन। क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्न में, एक सेकेंड, निम्नलिखित, सो क्वेश्चन था निम्नलिखित में से किस वायसराय ने ब्रिटिश व्यापारियों के लिए कपास कर समाप्त कर दिया था? तो ये थे लॉर्ड लिंटन। सो इनके कार्यकाल में क्या क्या हुआ था ये हम देखेंगे कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 में लागू हुआ था, फिर आर्म्स एक्ट 1878 में, फिर इसमें क्या दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था। भयानक अकाल के रहते बंगाल में अकाल पड़ा था, उसके बाद भी इन्होंने दिल्ली दरबार आयोजित करवाया था। और क्या क्या था, तो इन्होंने क्या किया था कि ब्रिटिश व्यापारियों के लिए कपास पर जो कर था वो समाप्त कर दिया था। उसके बाद सिविल जो परीक्षाएँ होती थी उसका जो एज था वो घटाकर 19 वर्ष कर दिया था। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान सभी विदेशी कंपनियाँ एक ही चीज़ों की खरीदारी में रुचि रखती थी, जैसे कि भारत में तैयार किया जाने वाला उत्कृष्ट गुणवत्ता वाला डैश जिसका यूरोप में बड़ा बाजार था, जिसके अलावा काली मिर्च, लौंग, इलायची और दालचीनी का भी बहुत मांग था। तो इसमें क्या होगा, तो ये कपास और रेशम, यहाँ की कपास और रेशम काफ़ी एक्सपेंसिव थी उनकी मार्केट्स में। ये है इसका एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसने अंग्रेज़ों के विरुद्ध 1857 की क्रांति में हिस्सा नहीं लिया था? तो तात्या टोपे ने लिया था, लक्ष्मीबाई, नाना साहब सबने लिया था, पर टीपू सुल्तान ने नहीं लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 1857 में स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ब्रिटिश सरकार ने दृढ़कृत दिल्ली शहर को जब्त कर लिया। सितंबर 1857 में उन्होंने शहर के कई दरवाज़ों को जला दिया और दिल्ली में प्र और दिल्ली में प्रवेश किया। वह कौन सा दरवाज़ा था? तो वो कश्मीरी दरवाज़ा था। कश्मीरी दरवाज़ा इसलिए उसे कहा जाता था क्योंकि वो कश्मीर के साइड जो उसका ओपनिंग था वो होता था। ये यहाँ पे देख लीजिए कि इसका जो मुख्य द्वार था कश्मीर के तरफ था, इसीलिए इसका नाम कश्मीरी दरवाज़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि दिल्ली के नज़दीक किस ऐतिहासिक साइट पर 8 जून 1857 को भारतीय सिपाहियों को हार मिली? तो ये थी बदली की सराय।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि 1893 में स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म संसद में अपना प्रसिद्ध भाषण किस शहर में दिया था? तो ये शिकागो में दिया था, आप सभी को पता होना चाहिए। अब ये मैचिंग दिया हुआ है, हमें इसे मैच करना है कि राजा राम मोहन राय ये ब्रह्म समाज के थे। फिर उसके बाद दयानंद सरस्वती ये आर्य समाज, विवेकानंद रामकृष्ण मिशन और महादेव गोविंद रानाडे ये प्रार्थना समाज। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि नील विद्रोह एक कृषक आंदोलन बंगाल भारत में कब शुरू हुआ? तो ये भारत में शुरू हुआ था 1859 में, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि नील दर्पण किसने लिखा था? तो ये जो था वो दीनबंधु मित्रा ने लिखा था, जो कि एक नाटक था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि चित्तरंजन दास सुभाष चंद्र बोस के कौन थे? तो ये राजनीतिक और उपदेशक गुरु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि पिट्स का भारत में अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो ये 1784 में पारित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन बंद कर दिया गया था? तो 1922 में ये बंद कर दिया गया था चौरा चौरी कांड की वजह से, जो कि गोरखपुर में हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो ये पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये बॉम्बे में किया गया था। सो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, उसका प्रथम अधिवेशन बहत्तर प्रतिनिधियों की उपस्थिति में 28 दिसंबर अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी को बॉम्बे यानी कि मुंबई में गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय, इसके संस्थापक कौन थे यानी कि सचिव कौन थे? ये ए ओ ह्यूम थे। इस क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि सुभाष चंद्र बोस निम्नलिखित में से किस सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुने गए थे? तो ये त्रिपुरारी सत्र, सॉरी त्रिपुरी सत्र था, उसमें चुने गए थे। सेकेंड टाइम ये हरिपुरा के लिए चुने गए थे, लेकिन गांधी जी के बीच में और सीता रमैया थे उनके बीच में कंट्रोवर्सी होने के कारण इन्होंने छोड़ दिया था। उसके बाद ही इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि खुदाई खिदमतगार संगठन की स्थापना किसने की थी? तो इसको किया था ऑप्शन सी खान अब्दुल गफ्फार खान ने, जो कि मुस्लिम लीग के समर्थन में थे। नेक्स्ट जो है ये है सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो आप सभी को पता होगा कि 1930 में इसे स्टार्ट किया गया था। ये इसका है एक्सप्लेनेशन, आप पढ़ सकते हैं यहाँ से। देखिए क्वेश्चन बहुत बेसिक पूछे गए थे, नॉर्मल अगर आपने जीके पढ़ा है तो आप इजीली इसे कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो भारतीय महिला थी सरोजनी नायडू, जिन्होंने कानपुर में राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी फर्स्ट टाइम। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये क्या था, अध्यक्ष बनी थी प्रथम भारतीय महिला सरोजिनी नायडू थी। और ये चालीसवें अधिवेशन जो हुआ था कांग्रेस का, उसमें कानपुर में 1925 में इन्होंने उसकी अध्यक्षता की थी। और यहाँ पे पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव रखना परंतु पारित नहीं हो सका था, मतलब रखा तो गया था पर पारित नहीं हो सका था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि स्वदेशी आंदोलन औपचारिक रूप से कहाँ स्टार्ट हुआ था? तो ये कोल कोलकाता यानी कलकत्ता में स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान ब्रिटिश संसद सदस्य बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे, जिन्हें और क्या कहा जाता था, जिन्हें old grand old man of India के नाम से भी जाना जाता था, जो पहली बार 1892 में इन्हें लिबरल पार्टी की ओर से ब्रिटिश संसद के लिए चुना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, निम्न में से स्वतंत्रता सेनानी में से कौन भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में जाने जाते? अभी हमने देखा दादा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें पूछ रहा है कि वर्ष 1930 में भारत की स्वतंत्रता संग्राम के दौरान चटगांव शस्त्रागार पर आक्रमण करने वाले नेता कौन थे? तो ये सूर्य सेन थे। इन्हें मास्टर दा के नाम से भी जाना जाता है और इस घटना को आर्मी रेड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि 1918 में महात्मा गांधी का अनुसरण करते हुए खेड़ा सत्याग्रह सत्याग्रह का आरंभ किसने किया था? तो ये किसानों ने किया था, ठीक है। पहला वह पहला भारतीय कौन था जिसका ब्रिटिश संसद में चयन किया गया था? तो ये कौन थे? दादा भाई नौरोजी, अभी हमने ऊपर देखा। बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा गया है, भारत में स्वतंत्रता आंदोलन के किस नेता को grand old man of India कहा जाता था? फिर से आंसर वही होगा, दादा भाई नौरोजी। ये N V S P G T में आया हुआ क्वेश्चन है। इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम है the poverty and un British rule in India, और एक और थी द थ्योरी ऑफ ड्रेन, इसका भी जिक्र इन्हीं में मिलता है, मतलब बहुत बार ये पूछा गया क्वेश्चन है बुक्स से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो आप समझ सकते हैं डिप्रेस्ड क्लास की की थी बी आर अंबेडकर जी ने 1930 में नागपुर में की थी। ठीक है, पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जैसे सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी, हरिजन सेवक संघ की महात्मा गांधी ने, आर्य समाज की स्वामी दयानंद सरस्वती ने, ब्रह्म समाज डॉक्टर सॉरी राजा राममोहन रॉय और रामकृष्ण मिशन की तो स्वामी विवेकानंद, शारदा सदन की Ramabai, servant of India society Gopal Krishna Gokhale ने की थी। गांधी जी का डांडिया मार्च कब स्टार्ट हुआ था? तो ये हुआ था 12 मार्च 1930 में। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड वाले दिन लोग ब्रिटिश सरकार के किस कार्य का विरोध करने के लिए बाग में एकत्रित हुए थे? तो ये था रॉयल्ट एक्ट, जिसमें बिना अपील बिना बिना दलील के लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे महात्मा गांधी ने ढहते हुए बैंक पर आधारित उत्तर दिनांकित चेक कहा था? तो ये क्रिप्स मिशन को कहा था। अच्छा, क्रिप्स मिशन भारत कब आया था ये पूछा जाता है, तो 1942 में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि नई दिल्ली को दक्षिण पश्चिम दिल्ली में ब्रिटिश द्वारा निर्माण निर्मित किया गया था, भारत की राजधानी घोषित किया गया था, कब किया गया था? तो ये बारह बारह उन्नीस सौ ग्यारह में, जब जॉर्ज पंचम का आगमन हुआ था भारत में, तब किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास निम्न में से किसके संस्थापक सदस्य थे? तो ये थे स्वराज पार्टी के। ठीक है, 1923 में इन्होंने इसका निर्माण किया। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्वराज का मतलब होता है अपना राज। 1930 ईस्वी को चित्तरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, उनके सहयोगी ने इलाहाबाद में एक नई राज राजनीतिक पार्टी का गठन किया जिसका नाम स्वराज पार्टी रखा। हाँ, उसके सदस्य और अध्यक्ष कौन थे? सी आर दास थे और महासचिव महासचिव थे मोतीलाल नेहरू ने। फिर क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन पोर्ट ब्लेयर अंडमान की सेलुलर सेलुलर जेल का प्रसिद्ध निवासी था? तो कौन था? तो ये दामोदर सावरकर जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये थे वैरन हॉस्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने टीपू सुल्तान के विरुद्ध तीन समझौते किए? तो ये थे लॉर्ड कॉर्नवालिस।
तो ये क्या क्या था देखो, टीपू सुल्तान को अपने राज्य का आधा हिस्सा अंग्रेजों तथा उनके सहयोगी को देना पड़ेगा। युद्ध के हर्जाने के रूप में तीन करोड़ रुपए देने पड़ेंगे और अपने दो पुत्रों को कॉर्नवालिस के पास बंधक के रूप में रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि स्वतंत्रता के पश्चात भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये थे लॉर्ड माउंटबेटन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है फतवा ए आलमगीरी मुस्लिम कानून का एक संग्रह निम्न में से किस राजा के शासनकाल में लिखा गया था? तो ये औरंगजेब के शासनकाल में लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल ने भारत में रेल की शुरुआत की थी? तो रेल की शुरुआत करने वाले थे लॉर्ड डलहौजी। कब किया था इन्होंने? 1853 में रेलवे लाइन की शुरुआत की थी थाने से, ठीक है। So thank you for watching this video. हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट हम किसी और टॉपिक का देखेंगे जो प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं उन सभी को। अगर आपने लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। Thank you for watching.